नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रचित और आप सबका स्वागत है यूट्यूब के और एक नए फ्रेश एपिसोड में। और आज के वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूं OnePlus 11 versus OnePlus 11R के बीच में हम हमको कौन सा फ़ोन लेना चाहिए। मुझे काफ़ी सारे ऐसे कमेंट्स आए थे कि भैया इन दोनों में से कौन सा फ़ोन बेटर रहेगा, प्राइस टू परफॉर्मेंस किस फ़ोन के बेटर रहेगी, आ, क्योंकि Oneplus 11 हमको मिलता है 57,000 में, जबकि Oneplus 11R हमको मिलता है 40,000 में। अगर आपके पास अमेज़ॉन का ICICI bank का क्रेडिट कार्ड रहेगा, जो लिंक है अमेज़ॉन ICICI bank, तो आपको 5% का कैशबैक मिलेगा, जो कि आपको 2000 रुपीज़ ऑलमोस्ट होता है Oneplus 11R पे। और अगर आप जाओगे 57,000 के लिए तो आपको ऑलमोस्ट 5% कैशबैक, मतलब अराउंड आप कह सकते हो 3000 3500 तक का कैशबैक मिल सकता है। तो इसके लिए सिर्फ नॉर्मल प्रोसीजर है, पाँच सौ रुपये का आई थिंक ज्वाइनिंग फ़ीस है ये क्रेडिट कार्ड की। मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, बस आपके फ़ायदे की बात कर रहा हूँ। अगर आप फ्रिक्वेंटली अमेज़ॉन से मतलब कुछ परचेस करते हो, लाइक महीने में अगर आप चार पाँच चीज़ें परचेस करते हो, तो मैं आपको बोलूँगा कि आपको ये क्रेडिट कार्ड लेना चाहिए। मैंने खुद ने ये क्रेडिट कार्ड लिया हुआ है क्योंकि मैं अमेज़ॉन से लगभग महीने में चार से पाँच चीज़ें मतलब ऑर्डर कर ही कर लेता हूँ, तो मुझे उसका फाइव परसेंट का कैशबैक मेरे अमेज़ॉन के वॉलेट के ऊपर आता है। चलो ठीक है, ये बात तो अलग है। हम हमको इन दोनों फ़ोन्स में कौन सा फ़ोन लेना चाहिए, तो आपके बजट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन लेना चाहिए। अगर आपका बजट बहुत ही स्ट्रेच है, बहुत ही टाइट है, तो मैं आपको बोलूँगा कि Oneplus 11R काफ़ी अच्छा है। और आपको बजट की कोई चिंता नहीं है, आप फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड आराम से पे कर सकते हो, then I will suggest कि Oneplus 11 है, लेकिन उस कैटेगरी में फिर आपको आईफोन 14 भी मिल जाता है। बट आईफोन 14 की एक बात है कि उसमें सिक्सटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले मिलता है, जबकि आपको Oneplus 11 में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले मिलता है। सैमसंग का एस ट्वेंटी थ्री भी आपको उस कैटेगरी में मिलेगा। अगर आप सैमसंग के फ़ैन बॉय हो तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है, उसका camera one of the best camera है एस ट्वेंटी थ्री का। ठीक है, चलो हम लोग कंपैरिजन करते हैं OnePlus 11R versus OnePlus 11 के बीच में। दोनों की बिल्ड क्वालिटी एग्जैक्टली सिमिलर है, सिर्फ Oneplus 11 में आपको मेटालिक फ्रेम मिलती है, Oneplus 11R में हमको प्लास्टिक फ्रेम देखने को मिलती है। बाकी फ्रंट एंड बैक दोनों ही गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन दिया हुआ है, दोनों ही फ़ोन्स में दिया गया हुआ है। डिस्प्ले की बात करेंगे तो डिस्प्ले हमको Oneplus 11 में बेटर मिलता है क्योंकि वो LTPO technology के ऊपर डिस्प्ले बेस है, जबकि हमको Oneplus 11R में भी फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। टेक्निकलिटी में जाएंगे तो Oneplus 11 का डिस्प्ले है वो टेक्निकली वन हर्ट्ज़ से लेकर वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ तक कहीं भी वेरिएबल रिफ्रेश रेट का प्रोड्यूस कर सकता है, जबकि Oneplus 11R का जो डिस्प्ले है वो 48 हर्ट्ज़ से लेकर वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ तक वेरिएबल रिफ्रेश रेट है। ये काफ़ी टेक्निकली बात है, लेकिन मतलब नेकेड आइज़ को इन दोनों चीज़ में ज़्यादा फ़र्क नहीं नज़र आएगा। ये फ़र्क सिर्फ हमको बैटरी लाइफ में मिलेगा, तो मे बी Oneplus 11 की बैटरी लाइफ आपको आधा घंटा ज़्यादा मिलेगी as compare to OnePlus 11R। लेकिन हमको बैटरी लाइफ की चिंता क्यों करनी है जब हमारे पास 100 वॉट का super VOOC fast charging available है, 5000 मिली एम्पायर की बैटरी है, दोनों में सेम है, तो I think we should not worry about battery life.
सो मेरे हिसाब से डिस्प्ले दोनों के ही ऑलमोस्ट अच्छे हैं। अभी बात करते हैं साउंड क्वालिटी में, और इसमें मैं बोलूँगा कि Oneplus 11 बेटर है। Oneplus 11 के Dolby Atmos stereo speakers better sound करते हैं as compare to OnePlus 11R। OnePlus 11R में भी डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट दिया हुआ है, बट वो इतनी अच्छी तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है। हैप्टिक्स दोनों के ही सेम है। सबसे मेन बात करते हैं प्रोसेसर की। प्रोसेसर Oneplus 11R का स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 है, वही आपको Oneplus 11 में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 8 जेन 2। अभी ये दोनों प्रोसेसर के जनरेशन डिफरेंस है, एंटूटू स्कोर्स डिफरेंस है, लेकिन एंटूटू के जो बेंचमार्क है वो कभी-कभी मैनिपुलेट भी किए जा सकते हैं। जब भी रियल लाइफ में काइनमास्टर में जब भी आप रेंडरिंग करोगे तो आपको ऐसा दिखेगा कि Oneplus 11R fast render होता है as compare to OnePlus 11। अभी ऐसा क्यों होता है? क्योंकि Oneplus 11 में हीट को एब्जॉर्ब करने के लिए, हीट को मैनिपुलेट करने के लिए कुछ टेक्नोलॉजी या फिर फीचर्स ऐसे डाले हुए कि प्रोसेसर की जो मतलब पीक पावर है उसको थोड़ा लिमिट कर दिया है। इसकी वजह से Oneplus 11 हीट नहीं होता, लेकिन वो प्रोसेसर की पावर भी कम प्रोड्यूस करता है। वही Oneplus 11R हीट होता है, लेकिन उसका प्रोसेसर पूरा फुल 100% पावर के साथ चलता है। तो इसके लिए गेमिंग वेमिंग आप खेलोगे तो आपको Oneplus 11R में थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस मिलेगा, लेकिन हीट भी उतना ही ज़्यादा होगा as compare to OnePlus 11। तो दोनों में ये डिफरेंस ज़रूर है। मतलब आपको ऐसा लगेगा कि इसका प्रोसेसर अच्छा है Oneplus 11 का तो वो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देगा, तो जी नहीं, थोड़ा हमको रियल लाइफ में सिनारियोज थोड़े डिफरेंट हो जाते हैं। वही अगर बात करते हैं तो Oneplus 11 को आपको 4 साल के एंड्रॉयड अपडेट्स मिलेंगे और Oneplus 11R को आपको 3 साल के एंड्रॉयड अपडेट्स मिलेंगे। तो एंड्रॉयड अपडेट्स तो आपको मिलते ही रहेंगे। वैसे तो ऑक्सीजन ओएस है, कलर ओएस के ऊपर थोड़ा बेस है और ऑक्सीजन ओएस के अपडेट्स मिलते ही रहते हैं। इसके साथ साथ हम लोग कैमरा का एक मेन डिफरेंस बात करते हैं। कैमरा ट्रिपल कैमरा दोनों में ही दिया गया है, लेकिन Oneplus 11 में आपको टेलीफोटो लेंस 32 मेगापिक्सल का मिलता है, वही आपको अल्ट्रा वाइड लेंस 48 मेगापिक्सल का मिलता है। Oneplus 11R में सिर्फ 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, जो कि दोनों ही फ़ोन में सेम है। टेलीफोटो लेंस नहीं दिया है, मैक्रो 2 मेगापिक्सल कुछ काम का नहीं है और अल्ट्रा वाइड 8 मेगापिक्सल इतनी अच्छे फ़ोटोज़ प्रोड्यूस नहीं करता है। तो टेक्निकली अगर आप सिर्फ प्राइमरी सेंसर या फिर प्राइमरी कैमरा ही यूज़ करते हो 50 मेगापिक्सल का, तो Oneplus 11R आपके लिए बहुत ही अच्छा फ़ोन है। अगर आप टेलीफोटो लेंस यूज़ करते हो ज़्यादा पोर्ट्रेट खींचने के लिए या फिर जूम के लिए, तो आप Oneplus 11 को कंसिडर कर सकते हो। या फिर आप अल्ट्रा वाइड जो शॉट्स लेते हो, नेचरिक सीनरी नेचर के शॉट्स या फिर कुछ सीनरिक फ़ोटो, अच्छे फ़ोटो जिसमें अल्ट्रा वाइड आपको मतलब की ज़रूरत है, तो आपको Oneplus 11 है। लेकिन मेरे हिसाब से Oneplus 11R काफ़ी इनफ है, मतलब 50 मेगापिक्सल का कैमरा और फ्रंट कैमरा तो दोनों में 16 मेगापिक्सल का है, उसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो मेरे हिसाब से यार अगर आप ज़्यादा बजट स्ट्रेच नहीं करना चाहते ना, तो आप Oneplus 11R ले सकते हो 39,000 में, 39,999, क्योंकि Oneplus 11 काफ़ी हाई मार्जिन पे जाता है और अगर आप उतना पैसा उसमें डाल रहे हो तो आप आईफोन को भी कंसिडर कर सकते हो या फिर सैमसंग को भी कंसिडर कर सकते हो उस प्राइस पॉइंट में। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then thank you very much and see you soon.